आज के वीडियो में हम करने वाले हैं चार्जिंग स्पीड टेस्ट और बैटरी बैकअप के बारे में डिटेल शेयर, वो भी आप सभी के साथ। अगर आप एक Realme Gt Neo 2 के यूजर्स हैं और आप अपने फ़ोन को करना चाहते हो अपडेट Realme ui 3.0 के ऊपर या ऑलरेडी कर चुके हो, तो आज के वीडियो में पता चल जाएगा कि अपडेट के बाद क्या बैटरी बैकअप मिलने वाला है, क्या स्क्रीन ऑन टाइमिंग होगा, साथ ही साथ यहाँ पे हमें जो चार्जिंग टाइमिंग कितना देखने को मिलता है, पहले से इम्प्रूव हुआ है या फिर डाउन हो गया है। क्योंकि यहाँ पे मैंने कंप्लीट यूज कर लिया है और यहाँ पे बैटरी हो चुकी है डेड। तो सबसे पहले हम इसे करेंगे चार्जिंग, उसके बाद सारा डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है। और यह इसके साथ डिफ़ॉल्ट आने वाला चार्जर, जिसे मैंने यहाँ पे अभी कर दिया है पावर में प्लग, जो कि हमारा ये छोटा सा बोर्ड है, और इसे मैं यहाँ पे करने वाला हूँ इन। और उसके बाद यहाँ पे स्टॉप वॉच को शुरू कर देंगे और देखेंगे क्या कुछ देखने को मिलता है। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और सपोर्ट के लिए दोस्तों के साथ शेयर, क्योंकि रियलमी के वीडियोज बहुत कम आते हैं, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट बहुत कम होते हैं। तो भाई जितना ज़्यादा सपोर्ट होगा, लाइक्स व्यूज वगैरह आएंगे, उतना ज़्यादा मैं इनके ऊपर वीडियोज लेके आता रहूँगा। तो प्लीज़ भाई शेयर ज़रूर करना। तो फिलहाल इसे कर देते हैं हम प्लग इन। तो यहाँ पे कवर की वजह से थोड़ा दिक्कत हो रहा है और ये हो चुका और ये हमने कर दिया स्टार्ट। तो यहाँ पे हम ऑन करके चार्जिंग करने वाले हैं, क्योंकि जिस तरीके से हम डेली लाइफ में अपने फ़ोन को यूज करते हैं और बैटरी ख़त्म होने पर चार्ज कर देते हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ पे चार्जिंग भी होगा। तो अभी तक यहाँ पे लाइट अप नहीं हुआ है, थोड़ा सा वेट करते हैं। अब देख सकते हो यहाँ पे रियलमी का लोगो आ चुका है, क्योंकि ये रन करते करते ऑफ हुआ था डायरेक्टली, तो इसलिए ये डायरेक्ट ऑन हो जाएगा, मुझे मैनुअल ऑन नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे फिलहाल मैं अनलॉक कर लेता हूँ। फिलहाल यहाँ पे अनलॉक हो चुका है। और बैटरी की अगर बात करें तो यहाँ पे बैटरी तो ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन अपडेट के बाद आप देख पाओगे मेरे पास जो डिवाइस है वो है रियलमी का Gt Neo 2 5G। इसे फुल ब्राइटनेस पे कर लेते हैं और आ जाते हैं इसके बैटरी डिटेल के ऊपर। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ओनली ऑन वन परसेंट। तो क्विक चार्जिंग को तो ये सपोर्ट करता है, बट देखते हैं कि कितनी जल्दी ये चार्ज हो पाता है। अब यहाँ पे टू परसेंट आ चुका है। तो कंप्लीट चार्जिंग के बाद मिलेंगे और हर एक टाइमिंग पे कितना कितना चार्ज हुआ है वो सब कुछ भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बस लास्ट तक ज़रूर वॉच करना, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पे ये कंप्लीट चार्ज हो चुका है। जो टोटल टाइमिंग लगा है वो है थर्टी नाइन मिनट फोर्टी सेकेंड का। और यहाँ पे अलग अलग जो टाइम स्टेप आपको दिखाई दे रहा है, लैप्स वगैरह, वो मैं आपको दिखाऊंगा कि कितने मिनट पे कितना चार्ज हुआ है। और जब मैंने फर्स्ट टाइम रिव्यू किया था बैटरी बैकअप का, जब मैंने इसे परचेज किया था, तो उस समय जो टाइमिंग लगा था ना वो है फोर्टी मिनट का। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि लॉक स्क्रीन पे हमें एनिमेशन देखने को मिलता है चार्जिंग का, तो यहाँ पे एनिमेशन जो था कंटिन्यू यहाँ पे हंड्रेड आ गया था, बट जो यहाँ पे चार्ज लिखा हुआ दिखाई दे रहा है ना, वो चार्जिंग ही शो कर रहा था करीब फाइव मिनट तक। इसलिए जो टोटल टाइमिंग लगा था वो था हमारा फोर्टी फाइव मिनट का फर्स्ट अपडेट में, जो कि मैंने बाय किया था उसके बाद का है।
लेकिन जैसे ही यहाँ पे जो हम इसे कर देते हैं कंप्लीट Realme ui 3.0 के ट्रायल वर्जन पे अपडेट, तो यहाँ पे चार्जिंग टाइम है जो करीब करीब 5 से 6 मिनट है जो डाउन हो जाता है, यानी थोड़ा जल्दी चार्ज हो जाता है। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। लेकिन बात करते हैं कि भाई कितने मिनट पे ये कितना परसेंट कंप्लीट होता है, तो आ जाते हैं हम अपने स्क्रीनशॉट कलेक्शन के ऊपर। तो यहाँ पे टाइमिंग की बात करें तो नंबर वन पे आपको देखने को मिलता है टेन मिनट। तो टेन मिनट पे ये कंप्लीट कर देता है थर्टी फाइव परसेंट, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है। अगर आपके पास दस मिनट का भी टाइमिंग और आपका बैटरी लो है, थर्टी फाइव से फोर्टी परसेंट के आसपास का चार्जिंग दे देगा। ऐसे में आप कहीं बाहर जाके आ सकते हो, तो काफ़ी, क्योंकि यहाँ पे चार्जिंग स्पीड है जो एक्सेप्ट कर रहा है स्टार्टिंग से ही। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नंबर टू पे जो कि फिफ्टीन मिनट है, तो फिफ्टीन मिनट के टाइमिंग पे ये चला जाता है फिफ्टी प्लस, जो कि काफ़ी अच्छा है, यानी आधा बैटरी यहाँ पर चार्ज हो चुका है। तो पंद्रह मिनट के अंदर ये भाई काफ़ी अच्छा है जो पावर अब्जॉर्ब कर लेता है और आपको अच्छा खासा बैकअप भी दे देगा। उसके बाद यहाँ पे 21 मिनट टाइमिंग जब हम चेक करते हैं तो बैटरी चला जाता है 70% के आसपास, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। उसके बाद यहाँ पे 30 मिनट यानी आधे घंटे का टाइमिंग देते हैं हम अपने फ़ोन को चार्जिंग के लिए, तो ये कंप्लीट हो जाता है 90%। और बहुत सारे ऐसे यूजर्स हैं जो कि अपने फ़ोन को कभी 100% चार्ज करते ही नहीं हैं, तो उनके लिए भाई ओनली ऑन आधा घंटा काफ़ी अपने फ़ोन को कंप्लीट चार्ज होने के लिए। लेकिन अगर आप कुछ ऐसे यूजर्स हैं जो कि 100% हमेशा फुल चार्ज करके बाहर निकालते हैं, तो यहाँ पे टोटल जो टाइमिंग देना होगा वो है 39 मिनट का, तब जाके 100% कंप्लीट हो जाएगा, जो कि पहले से 5 मिनट 6 मिनट है जो थोड़ा सा स्पीड अप हो गया है चार्जिंग टाइमिंग का, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझे बेहतरीन लगा है। तो यहाँ पे चार्जिंग स्पीड तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो चुका है पहले के कंपैरिजन में। लेकिन रही बात कि बैटरी बैकअप क्या देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप देखोगे कि 3% के आसपास बैटरी आ चुका है 100 से, जो कि मैंने फुल यूज किया था, जिसमें से जो 19 आवर्स 6 मिनट है जो कंप्लीट चार्जिंग का टाइमिंग है, यानी 100 से 3% के बीच का जो टाइमिंग है वो है। और कितना स्क्रीन ऑन टाइमिंग हमें देखने को मिलता है वो है एट आवर्स फोर्टी सेवन, यानी करीब करीब 9 आवर्स के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिला है। और उसमें से कौन कौन से एप्लीकेशन यूज किए गए तो वो बिल्कुल ही नॉर्मल सा है और गेमिंग ज़रा सा भी नहीं किया गया है। लेकिन हैवी गेमिंग वगैरह भी चेक करूंगा मैं और लॉन्ग टर्म का एक रिव्यू भी लेके आऊँगा इस Realme ui 3.0 के ऊपर कि क्या कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देखोगे सिम कार्ड वगैरह डाला हुआ है, कुछ नोटिफिकेशंस वगैरह भी आए हैं। तो डेली लाइफ में हम जैसे अपने फ़ोन को यूज करते हैं ना, सेम उसी तरीके से मैंने यहाँ पे चार्जिंग स्पीड टेस्ट को चेक किया है ताकि हमें एक प्रॉपर अंदाज़ा हो सके। तो भाई आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और Realme ui 3.0 और 2.0 के बीच में मैं फुल कंपैरिजन वीडियो आपको जल्दी प्रोवाइड करने वाला हूँ, जो कि काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग होने वाला है, तो उसके लिए वेट ज़रूर करना। बहुत सारे वीडियो आपको बैक टू बैक देखने को मिलेंगे। और ये जो मेरा एक्स सेवन मैक्स है ना, इसके ऊपर भी अभी है जो मुझे मिल चुका है 3.0 का अपडेट, जो कि सेकंड टाइम मैंने अप्लाई किया था, बस अभी तक शो नहीं हो रहा है। तो जैसे ही अपडेट मिलता है मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा इसके बारे में भी, जो कि आप देख सकते हो ट्रायल मैंने सबमिट कर दिया है, बस OTA मिलना अभी बाकी है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो अप्रूव दिखाई दे रहा है। तो भाई वेट करो, सब्सक्राइब करो और शेयर जरूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।